Sea creatures की बात आते ही हमारे मन में पहला थॉट व्हेल्स और शार्क्स जैसी खूंखार मछलियों को लेकर आता है, जो लोगों की जान ले सकती है। मगर जब बात खूबसूरती की हो तो समंदर के ऐसे कई जीव रहते हैं जो आपका ध्यान अपनी ओर खींचने की काबिलियत रखते हैं। आज के वीडियो में हम इन्हीं सी क्रिएचर्स की खूबसूरती को निहारने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और मिलते हैं इन खूबसूरत सी क्रिएचर से, जिन्हें देखते ही आपको उनको पकड़ने का मन करने लगेगा। Number 12, sea spiders. इन स्पाइडर्स को देखकर आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी, जिसका कारण है इनकी खूबसूरती। ये देखने में एक साई-फाई मूवी का किरदार लगती है। वैसे पूरी दुनिया भर में समुद्र में पाई जाने वाली स्पाइडर की 1300 से भी ज्यादा स्पीशीज पाई जाती है, जिसमें से कुछ के 4 पैर होते हैं तो कुछ के 3 पैर भी होते हैं। इनकी खूबसूरती की वजह इनके पैर ही है। इनका लेग स्पैन 70 सेंटीमीटर तक हो सकता है। सबसे कमाल की बात तो यह है कि यह अपने पैरों से सांस लेती है। पैरों के ऊपर का हिस्सा यानी इनका पेट बहुत ही छोटा होता है। अपना नन्हा सा पेट भरने के लिए ये स्पाइडर्स जेलीफिश और वॉर्म्स जैसे छोटे क्रिएचर्स खाती है। सी में पाए जाने वाले क्रिएचर से लेकर इंसान तक जो भी इन स्पाइडर्स को देखता है इनकी तरफ खिंचा चला आता है। क्या करे, ये है ही इतनी खूबसूरत। Number 11, peacock mantis shrimp. Sea में पाई जाने वाली मैंटिस की ये स्पीशीज हद से ज्यादा खूबसूरत होती है, जिसका कारण है इनका चमकीला रंग, जो ब्लू, ऑरेंज, ग्रीन और रेड भी हो सकता है। पर इनकी खूबसूरती यहीं तक सीमित नहीं होती। इनको देखते ही आपका ध्यान सबसे पहले इनकी आंखों पर जाएगा, जो बड़ी भी है, अलग भी और खूबसूरती का खजाना भी। ऐसा इसीलिए क्योंकि इनकी आंखें 3 अलग अलग हिस्सों में बटी होती है, जिसमें इनकी आंख का ऊपर और नीचे का हिस्सा बताता है कि सामने वाला शिकार कितना मूव कर रहा है, वहीं बीच का हिस्सा बताता है कि शिकार का रंग क्या है। इनकी एक आंख दूसरी आंख से अलग डायरेक्शन में भी मूव कर सकती है। अब आप खुद बताइए, इन क्रिएचर्स जैसी खूबसूरत आंखें कौन नहीं पाना चाहेगा। Number 10, tube anemone. Tube anemone को देखने से आपको लग सकता है कि कोई ब्यूटीफुल फ्लावर है जो कि सी में पाया जाता है, लेकिन ये कोई फ्लावर नहीं बल्कि ये क्रिएचर है जो खुद को सैंड में छिपा लेता है और इनकी बॉडी का अपर पार्ट सैंड के बाहर निकला रहता है। ये किसी रंग बिरंगी और खूबसूरत घास जैसा लगता है, पर ये कोई घास नहीं बल्कि टेंटिकल्स है जो कि जहरीले होते हैं, जिन्हें ये क्रिएचर्स अपने शिकार को फंसाकर मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और ऐसा करते वक्त इन सी एनिमोन की खूबसूरती देखते ही बनती है। ये क्रिएचर्स 20 सेंटीमीटर तक बड़े हो सकते हैं और इनकी बॉडी सिलेंड्रिकल शेप में होने की वजह से इनकी खूबसूरती को चार चांद लगा देती है।
Number 9, nudibranch. अगर हम खूबसूरती की बात करें और न्यूडी ब्रांच का नाम ना ले, फिर ये तो खूबसूरती की बेइज्जती हुई। समुंदर की गहराई में पाया जाने वाला ये जीव दिखने में जितना छोटा है उतना ही खूबसूरत भी। इन जीवों की आंखें नहीं होती, पर इनके सर पर दो एंटीनास यानी टेंटिकल्स होते हैं। वैसे इन्हीं एंटीना की मदद से ये आसपास के माहौल और चीजों को फील करते हैं। ये चमकीले रंग का जीव होता है और इसकी लंबाई 0.25 इंच से 12 इंच तक हो सकती है। वैसे पूरी दुनिया भर में न्यूडी ब्रांच की 3000 से भी ज्यादा स्पीशीज पाई जाती है, जिनमें से कुछ जहरीली भी होती है। वैसे स्पॉन्जेस, एनिमोन व दूसरे न्यूडी ब्रांचेस इनको खाने में पसंद होते हैं। खैर ये खाते जो भी हो, पर दिखते बहुत प्यारे हैं। Number 8, Seahorse. समंदर में पाए जाने वाले इस जीव का मुंह एक घोड़े जैसा दिखता है और इसीलिए इनका ये नाम पड़ा है। वैसे ये अपनी खूबसूरती के लिए जाने जाते हैं, मगर इनकी खूबसूरती बाकी जानवरों से अलग होती है, क्योंकि जहां बाकी जानवरों की पीठ पर स्केल्स होते हैं, वहीं इनकी पीठ पर छोटी छोटी बोन्स निकली हुई होती है। यही चीज इनको अलग भी बनाती है और खूबसूरत भी। पर ये सी हॉर्स काफी स्मार्ट भी होते हैं, क्योंकि जब शिकार इन पर हमला करने वाला होता है, ये तुरंत ही खुद को माहौल के हिसाब से ढाल लेते हैं, यानी आसपास मौजूद चट्टानों और पौधों की तरह अपना रंग बदल लेते हैं। अगर खाने की बात की जाए तो जाहिर सी बात है कि ये चने नहीं खाते, बल्कि प्लैंकटन्स और श्रिम्प खाते हैं। पूरी दुनिया भर में इन क्रिएचर्स की 45 से भी ज्यादा स्पीशीज है। इनका साइज 0.5 इंच से लेकर 1.1 फीट तक हो सकता है। हाँ, मगर इनकी तैरने की स्पीड बहुत धीमी होती है। जहां बाकी एनिमल्स और क्रिएचर्स में एक मां बच्चे को जन्म देती है, वही ये सी हॉर्सेस के समाज में ये काम एक मेल को करना पड़ता है। तो अब तो आप मान ही गए होंगे कि ये जानवर जितना अलग है उससे कई ज्यादा खूबसूरत है। Number 7, Mandarin fish. समुद्र में पाए जाने वाले खूबसूरत जीवों की बात की जाए और इस मछली का नाम ना लिया जाए, ये तो इम्पॉसिबल है, क्योंकि ये नीले और लाल रंग की मछली जितनी खूबसूरत है उतनी ही चमकीली भी। इनकी स्किन ब्लू होती है और इन मछलियों को देखकर ही हर कोई इन्हें पकड़ना या छूना चाहता है, पर यह जहरीली भी होती है। ये ब्यूटीफुल फिश सिर्फ 3 इंच तक ही बड़ी हो सकती है, जिसमें मेल्स फीमेल्स के कंपैरिजन में बड़े होते हैं। अपने आसपास इस ब्यूटीफुल फिश को हर कोई रखना चाहता है, लेकिन समस्या यह है कि ये मछलियां सिर्फ कोपॉड्स ही खाती है, जो कि एक प्लैंकटन होता है और इतनी आसानी से नहीं मिलता, इसीलिए इनको पालना बड़ा मुश्किल होता है। सच में ये फिश अपने आप में एक चलता फिरता इंद्रधनुष है।
Number 6, leafy sea dragon. Australia में पाए जाने वाले लीफी सी ड्रैगन्स अपने आप को पूरी तरह से माहौल के हिसाब से ढाल लेते हैं। इसी वजह से ये शिकारी जानवरों से बचे रहते हैं और उनकी इसी खूबी की वजह से आज भी हम इस खूबसूरत जीव को ऑस्ट्रेलियन सी में देख सकते हैं। ये ग्रीन, येलो और ब्राउन कलर के होते हैं और इनकी लंबाई लगभग 1 फुट तक हो सकती है। इन क्रिएचर्स की पीठ पर ढेर सारी पत्तियां निकली होती है और यही चीज इन क्रिएचर्स को एकदम अलग ला खड़ी करती है। सदर्न और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले इन क्रिएचर्स की उम्र 7 साल तक हो सकती है। ये ड्रैगन्स अपने आप को छुपाने में इतने ज्यादा माहिर होते हैं कि बाकी जीवों के बीच इनको ढूंढने में पसीने छूट जाते हैं। Number 5, flamingo tongue snail. Caribbean और अटलांटिक ओशन में पाए जाने वाले इन क्रिएचर्स की बॉडी पर येलो और ब्राउन कलर के धब्बे पाए जाते हैं जो चमकीले भी होते हैं और इसी वजह से ये खूबसूरत दिखते हैं। ये ज्यादातर समुद्र की गहराई में पाए जाते हैं। अगर बात की जाए खाने की तो ये खाने में कोरल्स को खाकर अपना पेट भरते हैं। ये स्नेल्स 2 से 3 सेंटीमीटर तक बड़े हो सकते हैं और लगभग 2 साल तक जिंदा रह सकते हैं। वैसे ये जीव बहुत ही स्लो स्विम करते हैं। ये जितना स्लो स्विम करते हैं उतने ही ज्यादा आलसी भी होते हैं, पर खूबसूरती के मामले में इनका कोई जवाब नहीं। Number 4, starfish. पूरी दुनिया भर में पाई जाने वाली मछलियों की बात की जाए तो उसमें स्टारफिश का नाम हमेशा आता रहेगा। ये बड़ी खूबसूरत होती है और शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जो इन मछलियों के बारे में ना जानता हो। ये मछलियां चमकीली होती है और ब्लू, ग्रे, ब्राउन, रेड और ऑरेंज कलर में पाई जाती है। वैसे पूरी दुनिया में स्टारफिश की 1500 से भी ज्यादा स्पीशीज पाई जाती है, जिनकी 5 से लेकर 40 आर्म्स तक हो सकती है। और इन 1500 स्पीशीज में ज्यादातर मछलियों की उम्र 5 से 10 साल तक होती है। लेकिन इनमें से कुछ ऐसी भी स्टारफिश है जिनकी उम्र 35 सालों तक भी हो सकती है। Number 3, lion fish. ये मछली जितनी ज्यादा जहरीली है उतनी ही ज्यादा खूबसूरत भी। ये मछली आपको इंडो पैसिफिक वाटर में देखने को मिल जाएगी। पिछले कुछ सालों में ये फिश बहुत ही ज्यादा अग्रेसिव बन गई है, मगर इसके बाद भी लोग इस मछली की खूबसूरती की वजह से इसकी तरफ खींचे चले आते हैं। रेड और ब्राउन कलर की ये मछली 10 साल तक जिंदा रह सकती है। ये मछली लगभग 19 इंच तक बड़ी हो सकती है। ये ज्यादातर अकेली ही रहती है। सिर्फ मेटिंग के टाइम ही ये मछलियां एक साथ होती है। एक मेटिंग सीजन के बाद एक मछली 30,000 अंडे तक दे सकती है और फिर इस खूबसूरत मछली के नन्हे और खूबसूरत बच्चे जन्म लेते हैं।
Number 2, Deepstaria jellyfish. पूरी दुनिया भर में कुछ गिने चुने ही ऐसे जीव होंगे जो अपने शरीर को जैसा चाहे वैसा तोड़ मरोड़ लेते हैं, और उन्हीं में से एक है डीपस्टारिया जेलीफिश, जो अपने शरीर को किसी भी तरह से मोड़ सकती है। खूबसूरती के मामले में भी किसी समुद्री जीव से पीछे नहीं है। वैसे आपको इस जेलीफिश की खूबसूरती देखने के लिए समंदर की गहराई में लगभग 3000 फीट नीचे जाना पड़ेगा। अब तक ये मछली अटलांटिक और पैसिफिक ओशन में देखी गई है। ये खूबसूरत मछली दिखने में एक प्लास्टिक बैग जैसी होती है, जिसकी स्किन एकदम नेट की तरह होती है। वैसे अगर इन मछलियों की खाने की बात की जाए तो ये क्रैब्स और छोटी मछलियां खाती है। इनकी लंबाई 61 सेंटीमीटर तक हो सकती है। जिस वक्त ये मछली पानी में तैर रही होती है, सच में इसकी खूबसूरती देखते ही बनती है। Number 1, Christmas tree worm. क्या आपने कभी ऐसा समुद्री जीव देखा है जो एकदम क्रिसमस ट्री जितना ही खूबसूरत और रंग बिरंगा दिखता हो? दरअसल ट्रॉपिकल ओशन में लगभग 100 फीट नीचे एक ऐसा जीव रहता है जो भले ही केवल 5 सेंटीमीटर का हो, लेकिन अगर आपने इस जीव को एक बार देख लिया तो आप इसे बार बार देखना चाहेंगे। ये रेड, ऑरेंज, येलो और पिंक कलर में भी पाए जाते हैं। एक क्रिसमस ट्री वॉर्म अपने छोटे और खूबसूरत हाथों की मदद से प्लैंकटन जैसे छोटे जीवों का शिकार करता है। ये नन्हे जीव अपनी पूरी जिंदगी यानी लगभग 40 साल एक ही जगह पर बिताते हैं। वैसे क्रिसमस ट्री वॉर्म ज्यादातर एक साथ ही रहते हैं और इनको देखने पर ऐसा लगता है कि कोई खूबसूरत फलों का बगीचा पानी के अंदर बना हो। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट में जरूर बताइएगा कि इनमें से कौन सा सी क्रिएचर आपको सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल लगा। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दे और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आप तक हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच जाए।